हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? मैं आप लोग को banking operations पढ़ा रही थी, जिसमें आप लोग का चैप्टर सेवन चल रहा था, जिसमें हम लोगों ने पढ़ा था कि अकाउंट्स कितने तरह के होते हैं, किसी बैंक में जब अकाउंट्स खुलवाते हैं तो वो कितने टाइप्स के होते हैं। आज की वीडियो में आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से एक बैंक में अपना अकाउंट ओपन कराते हैं, हम लोग कैसे खुलवाते हैं, उसमें कौन से प्रोसीजर्स होते हैं, कौन से फॉर्म्स होते हैं जो हम लोग को भरने होते हैं, कौन कौन से साथ में डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, वो आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना है। आइए शुरू करते हैं। तो ये तो हमने समझ लिया था कि जो बैंक में अकाउंट्स होते हैं वो चार तरह के होते हैं। एक हो जाता है हमारा सेविंग, दूसरा हो जाता है करंट अकाउंट, तीसरा हो जाता है जो हम एफडी कराते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट, और तीसरा हो जाता है आरडी। तो ये चार तरह के आपके अकाउंट्स हो जाते हैं। अब इसमें ये देखते हैं कि कैसे हम अकाउंट्स को खुलवाते हैं। तो क्या हो जाएगी हेडिंग आप लोग की, बैंक में नया खाता खोलने की सामान्य प्रक्रिया, general procedures of opening a new bank account. Direct question exam में आपसे पूछ सकता है कि किसी बैंक में कोई नया खाता खोलना है तो उसका क्या प्रोसीजर होता है, प्रक्रिया होता है, समझाइए। तो आपको हेडिंग वाइज बताना होगा कि स्टेप बाय स्टेप किस तरह से आप फॉलो करते हैं, क्या प्रोसीजर होता है। तो सबसे पहले जो इसमें पॉइंट आ जाएगा वो हो जाता है निर्धारित प्रपत्र पर आवेदन। किसी भी बैंक में जब आप जाते हैं तो बैंक में क्योंकि पर्ची सिस्टम होता है, आपको पता ही होगा, तो कोई भी कार्य आपको करना तो उसके लिए एक अलग से फॉर्मेट होता है, उस फॉर्मेट को आपको भर के स्लिप को जमा करना होता है। चाहे आपको अकाउंट से पैसा निकालना हो या पैसे जमा करने हो या कोई भी और तरह का काम हो, तो उसके लिए आपको एक फॉर्मेट होता है पूरा। वही सेम रहेगा यहाँ पर भी कि जब आप अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो एक फॉर्मेट होता है, उसमें आपको अपनी डिटेल्स को भरना होता है, जिसे क्या कहेंगे, निर्धारित प्रपत्र, जिस पर कि आपको एप्लीकेशन देनी होती है, आवेदन करना होता है। तो वहाँ पर डिपेंड करता है कि किस तरह का आप अकाउंट खुलवा रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग अलग-अलग तरह के फॉर्मेट होते हैं जो आपको फिल करने होते हैं, जिस पर कि किसी भी तरह की आपको कोई फीस नहीं होती है। ऐसे ही आपको आवेदन करना है। उसमें क्या इन्फॉर्मेशन रहेगी कि उस व्यक्ति का नाम जिसका अकाउंट खोला जाएगा, व्यक्ति का पूरा पता यानी कि उसका पूरा एड्रेस होता है, साथ में कोई रेफरेंस के लिए किसी व्यक्ति का नाम जो कि उस बैंक में ऑलरेडी अकाउंट होल्डर होता है उसके बारे में भी इंफॉर्मेशन रहती है। एक तरह से साक्षी के तौर पर उसका नाम और हस्ताक्षर, उसका सिग्नेचर और उसका नेम रहता है। तो सारी इन्फॉर्मेशन जो कि पूछी गई है वो आपको उसमें फिलअप करनी होती है। फ़ोटोज़ वगैरह जो होते हैं जो आपको लगाने होते हैं, पैन नंबर मांगता है, वो सारी डिटेल आपको भरनी होती है। साथ ही अगर आप एक कंपनी है या कोई फर्म है उसके अकॉर्डिंग आपको अलग से इन्फॉर्मेशन देनी होगी। फिर आ जाता है सेकेंड पॉइंट, आवेदक का परिचय, जिसमें कि जो भी व्यक्ति अकाउंट खुलवाना चाह रहा है वो अपना एक समझिए कैरेक्टर उसका वो रहता है कि वो व्यक्ति एक सम्मानित ग्राहक है, उस साथ ही स्थानीय व्यक्ति जो बैंक एवं ग्राहक से परिचित होता है उसकी डिटेल्स होती हैं। अगर कहीं आप जॉब कर रहे हैं वहाँ के थ्रू आपका अकाउंट खुलवाया जा रहा है तो जो भी ग्राहक होता है, जो कर्मचारी है, कहीं का एम्प्लॉय है, तो उसका जो नियोक्ता एम्प्लॉयर है उसकी डिटेल्स भरी जाती हैं, तो वो सारी चीज़ें वहाँ पर लगती हैं। थर्ड आ जाता है नमूने के हस्ताक्षर, वहाँ पर सिग्नेचर कराए जाते हैं। जब भी आप अकाउंट से अपने पैसे निकलवाने जाते हैं या आप डिपॉजिट करने जाते हैं तो वहाँ पर आपको अपने सिग्नेचर करने होते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है कि सिग्नेचर मैच नहीं होता है तो आपसे दोबारा सिग्नेचर करने को कहते हैं, तो वहाँ पर एक नमूने के तौर पर हस्ताक्षर करवाए जाते हैं ताकि आगे की जो फ्यूचर में जो भी ट्रांजैक्शंस आप लोग करें तो वहाँ पर उसको सेम मैच होना चाहिए। फिर आ जाता है आवश्यक दस्तावेज़ प्रस्तुत करना। अकाउंट ओपन करवाने के लिए जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं उसको आपको साथ में लगाना होता है। जैसे कि अगर आप एक कंपनी है और एक कंपनी का के लिए अकाउंट खुलवाया जा रहा है तो वहाँ पर कौन सी चीज़ें होती हैं, जैसे पार्षद सीमा नियम होता है उसको देना पड़ेगा या अंतर नियम है, ये सारी चीज़ें लगानी पड़ेंगी। और अगर एक कोई व्यक्ति का अकाउंट खुलवा रहा है तो वहाँ पर उसका जो आईडी है, आईडी प्रूफ लगता है, फ़ोटोज़ वगैरह लगेंगे, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी। फिर आ जाता है राशि जमा करना। आप जो अकाउंट आप लोग खुलवाते हैं तो साथ में कहीं पर किसी बैंक में वन थाउजेंड की जो है उससे खुलता है, कहीं पर फाइव थाउजेंड, प्राइवेट सेक्टर में अगर आप बैंक है ऐसे तो वहाँ पर टेन थाउजेंड भी हो सकता है। अलग अलग बैंकों में रहता है कि कितने पर आपसे अकाउंट, जब अकाउंट ओपन करवा रहे होते हैं तो उसमें जमा करवाने के बाद ही अकाउंट ओपन होगा। फिर आ जाता है खाता खोलना। ये सारे प्रोसीजर होने के बाद आपका क्या होता है, जो बैंक होगा वो अकाउंट खोलता है, ओपन करता है और साथ में आपको क्या चीज़ें दी जाती हैं, पासबुक होती है, एटीएम होता है, चेकबुक रहती है जो रेडी किट के थ्रू आपको मिलती है, बहुत सी चीज़ें भी होती हैं जो साथ में दी जाती हैं। तो यहाँ पर आपका इस तरह से पूरा अकाउंट ओपन हो जाएगा। तो ये था वो पूरा प्रोसीजर जिसके थ्रू आप अपना अकाउंट किसी भी बैंक में खुलवा सकते हैं। अब नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कि जो बैंक खाते होते हैं उनका संचालन कैसे होता है, operations of the bank account. यहाँ पर बात कर रहे हैं हम उन बुक्स की या फिर उन प्रपत्रों की या जो साथ में पर्ची होती है। जैसे मैंने कहा था कि बैंक में वो सिस्टम चलता है, पर्ची सिस्टम होता है कि अलग अलग तरह के जो आप लोग को भरने होते हैं, जैसे कि जो विड्रॉल कर रहे होते हैं तो वहाँ पर जो आप स्लिप भरते हैं, साथ ही जो आप जमा कर रहे होते हैं पेन स्लिप होती है, वो सारी चीज़ें इसमें अब हम पढ़ेंगे कि वो क्या होती हैं जिसके थ्रू ही हम बैंक में ऑपरेशंस होते हैं। तो पहला इसमें आ जाता है पासबुक। आपने देखा होगा कि जो आप अकाउंट खुलवाते हैं तो साथ में आपको एक पासबुक मिलती है जिस पर आपके बारे में जो फ्रंट पेज होता है उस पर सारी डिटेल होती है कि आपका नाम क्या है, आपका अकाउंट नंबर क्या है, साथ में आपका एड्रेस क्या है, सारी चीज़ें बैंक के बारे में भी सारी चीज़ें दे रखी होती हैं कि कौन सी ब्रांच है, उसको उसका कोड क्या है, ये सारी चीज़ें होती हैं उस पासबुक पर। अंदर उसमें एंट्रीज होती हैं जहाँ पर डेबिट और क्रेडिट और बैलेंस ये तीनों चीज़ें दे रखी होती हैं, साथ में डेट भी दे रखी होती है। तो जब आप बैंक से पैसे निकालते हैं या जमा करते हैं तो उसकी एंट्री उस पासबुक में होती है कि कब आपने कितना अकाउंट से निकाला है या जमा किया है और कितना बैलेंस शेष अब रह गया है आपके अकाउंट में। तो किसमें एंट्री होती है, वो हो जाता है पासबुक में एंट्री होती है। तो जब भी जो कोई कंपनी होती है तो वहाँ पर जब उसका रिकंसिलेशन स्टेटमेंट बनता है तो उसी पासबुक की इस हेल्प से ही बनाया जाता है। बैंक का जो पासबुक होती है उसी के हेल्प से ही जो बैंक रिकंसिलेशन स्टेटमेंट है वो भी बनाया जाएगा। इसका फॉर्मेट कैसा होता है, किस तरह का होता है, तो आप जो स्क्रीन पर देख रहे होंगे एक फॉर्मेट लगा हुआ जिसमें कि पासबुक के अंदर कौन कौन सी चीज़ें होती हैं। तो आप लोग के पास भी होगा, अकाउंट आप लोग का होगा, तो पासबुक का फॉर्मेट किस तरह का होता है, डेट हो जाएगी, पर्टिकुलर्स होते हैं कि क्या क्या चीज़ें कब आपने निकाला है, निकासी कितने की है, कितना डिपॉजिट किया है, कितना बैलेंस है, साथ साथ में क्या हो जाते हैं, सिग्नेचर होते हैं। तो ये हो जाता है पासबुक का नमूना, स्पेसिमेन। अब आ जाते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट हो जाएगा जमा पर्ची पुस्तिका। जमा पर्ची पुस्तिका में क्या होगा, नाम से ही क्लियर हो रहा है कि कब कब आपने कितना अकाउंट में अपने डिपॉजिट किया है, जमा कराया है।
नकद भी हो सकता है, चेक के थ्रू भी हो सकता है, ड्राफ्ट भी हो सकता है, बिल भी हो सकता है। किसी भी तरीके से, किसी भी तरह से आप अपने अकाउंट में पैसे को जमा कर सकते हैं। तो वो हो जाती है जमा पर्ची पुस्तिका। नेक्स्ट आ जाएगा निकासी पत्र। निकासी पत्र नाम से क्लियर है, जब आप अपने अकाउंट से कुछ भी पैसा निकाल रहे हैं वो हो जाता है निकासी पत्र। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, इस प्रपत्र में क्या होगा, खातेदार का नाम होता है जिसका कि अकाउंट होगा, कितनी राशि वो आहरित कर रहा है, निकाल रहा है, वो चीज़ होती है। साथ ही अकाउंट नंबर होगा और किस डेट में निकाल रहा है, और साथ ही उस अकाउंट होल्डर के सिग्नेचर होते हैं जो कि उस पुस्तिका में होते हैं। अब इसका आप स्पेसिमेन देख रहे होंगे अपने स्क्रीन पर। सबसे ऊपर क्या लिखा है, नेम ऑफ डिपॉजिटर्स, जमाकर्ता का नाम, साथ में उसके बाद कितनी जो है किस शाखा से है, कितनी जो है डेट होगी उसकी, उसका जो है कितने पैसे निकाल रहा है, उसके अंकों में और शब्दों दोनों में डिटेल देनी होती है, और साथ ही अकाउंट नंबर और नीचे हो जाते हैं सिग्नेचर। तो इस तरह का कुछ स्पेसिमेन होता है जिसको भरकर जमा किया जाता है निकालने के लिए। फिर आ जाता है चेकबुक, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चेकबुक आप सबने देखी होगी कि जब भी हम जो है कैश में नहीं पेमेंट कर रहे होते हैं किसी को तो क्या करते हैं, उसके नाम पर हम चेक लिख देते हैं। तो चेक किससे हम उसका भुगतान पेमेंट कर सकते हैं। चेक का आप फॉर्मेट देख रहे होंगे स्क्रीन पे अपनी। सबसे पहले आपको डेट डालनी होती है, उसके बाद कितने पैसे आप जो है पेमेंट कर रहे हैं वो देने लिखने होते हैं, नाम लिखना होता है, अंकों में और रुपीज़ दोनों में देने होते हैं आपको अकाउंट अपने जितना भी पेमेंट आप कर रहे हैं, खाता संख्या डालनी होती है और साथ ही हस्ताक्षर करने होते हैं। तो इस तरह से आप अपना चेक को तैयार कर सकते हैं किसी को भी पेमेंट करने के लिए। चेक भी कई तरह के होते हैं, वाहक चेक होते हैं, रेखांकित चेक होते हैं। इसको आप नेक्स्ट चैप्टर में डिटेल में पढ़ेंगे कि चेक के कितने प्रकार होते हैं, उसकी क्या-क्या विशेषताएं होती हैं। तो ये हो जाएंगे वो सारी चीज़ें जिनके ज़रिए बैंक के कार्यों का परिचालन होता है। अब आ जाते हैं, हम ये देखेंगे कि जो ग्राहक के खाता है, हमने ये तो पढ़ लिया कि कितने तरह के होंगे, ग्राहक के खाता किस तरह से खोलता है, किस तरह से वो अपने खाते में ट्रांजैक्शंस करता है। अब हम ये समझते हैं कि ग्राहक एक, जो कंज्यूमर होता है वो अपने अकाउंट को किस तरह से क्लोज करता है किसी भी बैंक में। अपने को ये तो प्रक्रिया ज़्यादातर हम लोग को पता होती है कि बैंक में अकाउंट खोला कैसे जाता है, लेकिन हम लोग को ये नहीं पता होता कि अकाउंट को कैसे हम बंद करवाएंगे। तो यहाँ पर कई सिचुएशंस आती हैं, तो कई मेथड्स भी हो सकते हैं और कई तरह से भी अकाउंट बंद किया जा सकता है। कभी-कभी कंज्यूमर चाह रहा है, कभी-कभी बैंक के वजह से बंद हो सकता है, तो कई उसमें सिचुएशंस होती हैं। तो अब उसको हम पढ़ेंगे कि वो कौन सी परिस्थितियाँ होती हैं जबकि अकाउंट बंद हो सकता है। पहला हो जाएगा ग्राहक की सूचना पर। जब कंज्यूमर जो है जिसका अकाउंट है वो खुद चाह रहा है स्वयं ही बैंक में अपने अकाउंट को बंद करना, तो ऐसे स्थिति में वो बैंक को सूचना देकर के अपने अकाउंट को बंद करा सकता है। यहाँ पर बैंक जो होगा वो ग्राहक से कोई भी सूचना नहीं मांगता है कि वो किस लिए बैंक अपना अकाउंट बंद करवा रहे हैं। बैंक क्या करेगा, उसके जो पासबुक होती है उस पर खाता बंद लेकर के ग्राहक को पासबुक वापस कर देता है और साथ ही जो भी अकाउंट में राशि जमा होती है, शेष राशि होती है, वो उसको दे निकाल लेता है, उसको भुगतान कर दी जाती है। दूसरा हो जाता है बैंकर द्वारा सूचना देने पर। कभी-कभी ऐसा होता है कि बैंक को लग रहा होता है कि जो भी ग्राहक है वो पूरी तरह से ईमानदार नहीं है या किसी भी तरह की कोई त्रुटि पा रहा है या, या असंतुष्टि हो रही है बैंक को, तो वहाँ पर भी उसको सूचना देकर दे सकता है कि अकाउंट उसका क्लोज़ किया जा रहा है। कि जैसे कभी ग्राहक इस तरह का चेक या बिल जमा कराता है जो कि धोखे से प्राप्त किए गए हैं या खाते में पर्याप्त राशि न जमा होने पर भी बार बार चेक जारी कर दे रहा है, तो वहाँ पर क्या होता है, जो अकाउंट होल्डर है, ग्राहक है, तो उसकी ईमानदारी पर बैंक को डाउट होता है। तो ऐसे सिचुएशन में भी क्या करता है कि बैंक ग्राहक को सूचना दे सकता है कि आपका अकाउंट बंद किया जा सकता है। फिर आ जाता है पारस्परिक समझौता होने पर, जब ग्राहक और बैंक दोनों ही मिलकर आपस में जो है विभिन्न कारण कोई भी हो सकते हैं, उसकी वजह से अकाउंट आपस में दोनों ही क्लोज करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर भी हम अकाउंट बंद हो सकता है। फिर आ जाएगा खाते का संचालन न होने पर, बहुत लंबे टाइम तक खाते का संचालन अगर नहीं हुआ है, मतलब कि ट्रांजैक्शन खाते से हमने निकाला है, जमा नहीं किया है, तो ऐसी स्थिति में भी क्या होता है, जो अकाउंट होगा उसे बंद कर दिया जाएगा। नेक्स्ट आ जाता है ग्राहक के पागल होने पर, कि अगर ऐसी सूचना बैंक को मिलती है जो अकाउंट होल्डर है वो पागल हो गया है, तो उस पर जो भी जमा राशि होती है वो उसके प्रतिनिधि को हस्तांतरित कर दी जाती है और उस व्यक्ति का अकाउंट क्लोज कर दिया जाएगा। नेक्स्ट आ जाएगा ग्राहक के दिवालिया होने पर, अगर बैंक को ऐसी सूचना मिलती है कि जो ग्राहक है वो दिवालिया हो गया, इंसॉल्वेंट हो गया, आपने पढ़ा होगा इंसॉल्वेंसी एक्ट, कि उसके पास जो भी धनराशि, जितनी भी संपत्तियां रह गई हैं जो और जितने भी उसके लोन से वो ज़्यादा हो गए, संपत्तियां उसके नगण्य हो गई हैं या बिल्कुल रह नहीं गई हैं, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है, उसको दिवालिया घोषित कर दिया जाता है। तो वहाँ पर भी उसका अकाउंट क्या होता है, वो सरकारी निस्तारक जो होता है, ऑफिशियल रिसीवर या फिर लिक्विडेटर जिसे कहें, उसके अधीन चला जाता है और उसका अकाउंट भी क्लोज हो जाता है। ये हो जाती हैं वो कुछ परिस्थितियाँ जब ग्राहक का अकाउंट को बंद कर दिया जाता है, क्लोज कर दिया जाता है। तो आज आपने पढ़ा कि किस तरह से एक अकाउंट बैंक में खुलवाया जाएगा, कैसे उसका प्रोसीजर जो संचालन होता है वो होता है, और साथ ही किस तरह से किसी ग्राहक के अकाउंट को बंद किया जाता है या कौन सी सिचुएशंस होती हैं जिन पर अकाउंट बंद हो जाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कि चेक क्या होता है, उसके प्रकार क्या होंगे और किस तरह से वो अनादृत होता है, cheque and its type and dishonour. आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर दीजिएगा और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। किसी और तरह की वीडियोस चाहिए हो तो मुझे कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.